ठीक है तो 2.1 पार्ट 2 क्वेच्चन नमबर 4 डिटर्माइन वेडर दे वैलिज आप दो कॉड़े एक्वेशन आर दे रूट्स आप दे एक्वेशन ठीक है अब बताना है कि यह बाजू में उसके रूट दिये हुए अगर वह रूट है या नहीं हमको फाइंड करना है ठीक ह तो अगर यहाँ पे 0 है राइट साइड में लेफ साइड में भी अगर 0 आया तो समझ जाने का वह उसका रूट है नहीं तो नहीं है तो LHS लेएंगे LHS लेफ्ट हैंड साइड ठीक है X square प्लस 4X माइनस 5 ठीक है E is equal to के इस साइड वारा ले रहा है E is equal to मत लिखना X की value देखो यहाँ पे 1 दिया है बाकी practice के लिए में थोड़ा एक एक चोड़ दिया है वो कर लेना X के value 1 है तो यहाँ पे आएगा 1 का square 4 इंटू X की value 1 है माइनस 5 जहाँ पे X दिख रहा है वहाँ पे मैंने 1 डाला और यह भी 9 में था 1 का square 1 4 वन जा 4 माइनस 5 4 प्लस 1 5 माइनस 5 5 माइनस 5 कितना हो गया 0 और RHS भी अपना कितना है 0 इसलिए LHS is equal to RHS so X is is equal to 1 is a root of given quadratic equation ठीक है ऐसे 0 आना चाहिए 0 आया तो है नहीं आया तो लिखने का X is equal to 1 is not a root of given quadratic equation होगा तो हा नहीं होगा तो नहीं हो यह तुमको करना है समझ में आ गया यह भी कर सकते हैं कोई बहुत लोगों कर रहेता है कि सर अपन वाला बता दो एक पेपर में आने वाले नहीं है फिर भी ले रहूं में यहां पर दिया है यह तुमारा वैल्यू डालना है फाइप सक्के मैं रखना दो डुको कड़नी होगा क्यों के पहले स्क्वेर्ण यह पे encont करना था पर और पहले स्क्वेरागा पर कॉरने यह तो सब까 कमें क dummy क् 25 निचे 2 2 बंजा 2 टूसा 4 बिच में प्लस रहता तो कट नहीं होता बिच में इंटो इसले कट हो रहा है ठीक है बचा तुम्हारा 25 बंजा 25 अपॉन 2 माइनस 25 अपॉन 2 देखो दोनों से में 25 में से 25 के 0 2 में से 2 मतलब से में यह क्या हो जागा कैंसर कितना हैगा जीरो और आरेचेस भी हमारा कितना है जीरो इसका मतलब हो गया लेचेस इस एक्वल टू आरेचेस ए एम इस एक्वल टू 5.2 इस रूट अफ गीवन कॉड्रेटिक एक्वेशन ठीक है नेक्स वेस्टिन पर आते हैं यह समझ गया होगा तुमको इसमें के बचे हुए एक दो कुछन है वो तुम लोग सॉल करना है ओके तूपर बन का क्वेशन नमबर फाय और यह वो बोड के लिए आएम पी यह एक्वेशन आ सकता है दो मांक लिए यह नहीं आएगा लेकिन करना है यह एक्टिविटी में भी सकता है लेकिन यह आएम पीए तो यहाँ पर फाइंड डग के इस एक्स इकुल दूर्ट त्री इ के एक्स ग्विएर माइनस टैन एक्स फ्रस ट्री इस इक्वल टू जीरो स्क्रश ap follower x is du beiden ना तो यह अगता अव ब् Love दिखाए वहां X की वैल्यूू तुमको पता थीन है तो यहां पर तीन उसका आएगा स्क्वेयर 15 में PAUL perfekt तोनवे किके रहेतार इम्टभ प्लस्ट segregation तो जीरो अबर श्रीक करद भाएड़ लोग सिक्स लिख रहे हैं ठीक में वाजाया गाइं गर ऑने pedals फैर्टी दोनों के इसमें इन्टू होगा तीन और दिंच से बढ़ा इंटू रेते है ठेक्छे तो पहले इंटू ही करना एक 9 एक मायनस और एक ब्रस सबको पता है हो जाएगा ठीस में 3 गया हो जाएगा 27 थीश सिर्टेपाइबस बढ़ा है इसलिए जरी इस यह सकते दो आगा प्लश कर देगा मायमंक लिख देगा मारत को डिभाईर हो गया अब दोनों को लिवेल को होता है नाइन पर फोलने पर देंजल यह कि तुमारे के के वेले यह बोड में आ सकता है दो मांक लिए ठीक है टू मांक्स यह सकता है अब आते हैं पर उन्होंने फिलिन अप्लाइक जैसा दिया हुआ है वन आप दा रूट्स वेचेन नमबर सिक्सा वन आप दा रूट आप देखेशन फायम स्क्वेर प्लस टूम प्लस 2m प्लस k is equal to zero बच्चा भी लिख देगा कि यह equation दिया हुआ है तो यह इसमें information क्या बच्ची होई यह तो यह तुम्हारा solution उन्होंने बोलाए तो यह पर लिख देनेगा 7 upon 5 अब वो हो गया अब उन्होंने बला पूट M is equal to dot dot in the equation मतले M की वाले यह इस equation में पूट करो M की सब्सक्राइब इस बाट यह तुमको दियाने था देखो activity में यह तुमको दियाने था में लिखा क्योंकि तुमको समझने के कि जो भी एक्वेशन दिया रहता है उस equation को फूट करने का मैं ने यहाँ पर भी पूट किया था जो equation दियार है को वह equation यहाँ पर वैसे क्लेना है उन्होंने किता वाले में नहीं दिया है तुमने भी नहीं लिखा तो चलेगा लेकिन समझने के लिए पहले हम लोग ने वह एक्विशन को लिख देनेगा ठीक है अब यह तुम्हारा फाय है दोनों के बिच में इंटू होता है अब यहापे बॉक्स है बॉक्स मतलब यह वैल होगा और स्क्वेय में रफ में कर रहा हो माइनस हो या प्लस हो स्क्वेयर हमेसा प्लस रहता है म 5 1 जा 5, 5 5 जा 25, मतलब उपर बच्चा 49 और निच्चे बच्चा 5, ये तुमको इदर लिखना है, लेकिन वो कैसे आया वो बताने करे में नहीं किया, ठीके, 7 का स्क्वेर 49, 5 का स्क्वेर 25, 5 के डेबल में आता है, 5 5 जा 25, तो 49 1 जा 49 और निच्चे 5, ठीके, और स्क्वेर हमे माइनस माइनस होगा, तो यह पर माइनस आएगा, ठीके, 7 टूजा 14, साथ दूने 14, 7 टूजा 14 और नीचे तुम्हारा क्या है, 5, अब डिनोमिनेटर सेम है, ठीके, डिनोमिनेटर सेम है, तो हम लग पढ़ चुके, डिनोमिनेटर अगर सेम होगे, 5 अपॉन 2 होगा, 3 एक बार, और उपर का प्लस होगा, लेकिन यह पर क्या है, माइनस, तो 49 में से 14 जाएगा, 49 माइनस 14, ठीके, 49 में से 14 गया, कितना बचा, 35, कितना बचा गया, 35, स्टेप लिग देता हो, मुंगता है तो, 49 माइनस 14, नीचे डिनोमिनेटर एक बार, हाँ, यह इसे रफ में ल लिख रहा हो, पेपर में तुमको लिखने ही गरज नहीं है, 35, फिर 5 के डेबल में 35 आता है, आता है, कितने बार बोलने पर, 7 बोलने पर, 5, 7 जा, 35, तो डायरेक्ट 7 लिखना था, लेकिन तुमको मैंने समझने के लिए इखा हुआ है, डिनोमेटर से में एक बार, 49 और 14, इसमें माइनस, जिसले माइनस होगा, 35 आएगा, पार्ट के डेबल में आता है, तो 7 आजाएगा, और तुमको मैंने अभी ज़स्ट बता है, कि हमको इससे लेना देना नहीं है, प्लस का उधर माइनस का प्लस का क्या हो जाएगा, माइनस, तो तो तुम्हारी के की वैल्यो तुमने 9 में पढ़ा है, तुमने 10 में भी है, और अगर फैक्टराइज में तर 2.2 नहीं समझेगा, तो आगे का पुरा चाप्टर नहीं समझेगा, याद रखना, 2.3 नहीं समझेगा, 2.4 नहीं समझेगा, 5,6 कुछ भी नहीं समझेगा, 11 नहीं बरबर आएगा, 12 नहीं प्रुड़ों